घोड़ा बना गुलाम। बहुत पुरानी बात है। जंगल के बीच में एक मैदान में हरी हरी घास थी। एक घोड़ा अकेला ही उस मैदान में चल रहा था। तभी वहाँ एक हिरण आ गया। घोड़ा प्रतिदिन हिरण को धमा चौकड़ी मचाते देखता था। उसे देख देख कर वह मन ही मन ईर्ष्या करता था। घोड़े को हिरण की मस्ती से चिढ़ थी। उसने हिरण से कहा,
तुम यह मैदान छोड़ दो, इस मैदान में मैं अकेले घास चरूँगा।
हिरण बोला, घोड़े भैया, इसमें आपको क्या परेशानी है? मैं यहाँ घास चरूं मेरी मर्ज़ी। आप रोकने टोकने वाले कौन होते हैं? इतना कहकर वह भी घास चरने लगा। घोड़े ने हिरण की बात सुनी और वह खिसियाकर चुप हो गया। वह सोचने लगा,
यह सीधी तरह से नहीं भागेगा। आज यह चर रहा है, कल इसके साथ और आएँगे। वे भी इस मैदान में घास चरेंगे। समय रहते इसे ठिकाने लगाना होगा।
उसी समय एक आदमी जंगल में लकड़ी काटने आया। घोड़े ने उसे आवाज़ लगाकर अपने पास बुलाया और कहा,
अरे भाई, मैं तुम्हें सोने का हिरण दिखाता हूँ। तुम उसे पकड़कर मार दोगे तो धनवान हो जाओगे।
आदमी ने हिरण और घोड़े की नोक-झोंक सुन ली थी। वह घोड़े की चालाकी भांप गया था। उसने घोड़े से कहा,
घोड़े भाई, हिरण तो बहुत तेज भागता है, मैं उसे पकड़ नहीं सकता। हाँ, तुम मुझे अपनी पीठ पर बिठा लो तो हिरण को पकड़कर मार सकता हूँ।
घोड़े ने अपनी गर्दन हिलाकर हामी भरी। तब आदमी ने गट्ठर बांधने वाली रस्सी की लगाम बनाकर उसे घोड़े के मुँह में फंसा दी। फिर उसकी पीठ पर चढ़कर बोला,
आज तुम मेरे साथ घर चलो, मेरे यहाँ मज़े से चने खाना। कल सवेरे सवेरे जंगल लौटकर हिरण का शिकार करेंगे।
इतना कहकर वह घोड़े की सवारी करता हुआ घर लौटा। वह आदमी प्रतिदिन घोड़े पर सवार होता और जंगल जाकर लकड़ियाँ ले आता। घोड़ा इस आशा में था कि कभी न कभी तो हिरण मारा जाएगा। हिरण मारा नहीं गया। हाँ, घोड़ा गुलाम अवश्य बन गया। घोड़ा तब से आदमी का ऐसा गुलाम हुआ कि आज तक उसकी गुलामी कर रहा है। हिरण आज भी आज़ाद है और बेखटके जंगल में घूमता रहता है।